गुर पर सादी जानिया साची लिव लागी है भीतर सत्मुरुश्यो मनमानिया परम सतकार योग सत्संगी जन्नौ फते परवान करो आहे गुरुजी का खलसा वाहे गुरुजी की फते परमात्मा दा निर्मल डर जदो मनुख दे जीवन विच प्रिवेश कर जन्दा है ते उस दी दिशा बदल जन्दी है की जदों परमात्मा दा डर नहीं सी ते उस दी मन्जिल विकार उस दी मन्जिल गुनाव इन दी विच समा बती तोंदा सी परमात्मा दा डर नहीं सी ते गुनाव ही करदा सी पाप ही करदा सी एही मेरी मन्जिल है और जदों मनुख नूं परमात्मा दा डर मैसूस होया ते फिर उस दिशा बुल जन्दा है जिस दिशा दे विच उस कदे बेप्रवा होके जन्दा सी अज उसे दिशा नूं बुल गया है जेड़े करम का अंड पहला करदा सी होन सब बुल गया जेड़े भारम ते सहम ते वहम जीवन विच सी होन सब कुछ मुक गये ते आप जी की का नदेयान कभीर भली भाई जो भाव परिया दिशा गई सब भूल और आगर पानी भयाओ जाए मिलेओ ढल कूल कि जदों प्रभूद डर पैदा होया ते इस डर नो केंदियन तपस जेड़ा मन कठोर सी अज प्रभूद डर करके मन शीतल हो गया मन शांत हो गया क्योंकि उन प्रभूद डर है की बोलना है की सुनना है प्रभूद डर विच है मनुख दे जीवन विच जे प्रभूद डर ना होवे ता फिर मन बड़ा कठोर हो जान दा है ते ओही मन जेड़ा बहुत कठोर सी अज गुरूद डर करके शीतल हो गया इस तरह जिमें तरती ते ओले पैंदेयन ते ओभावे कठोर हन ते जदों ओ धरती ते पैंदेयन ते फिर वेखदियां वेखदियां पिगल जान देयन ते पिगल के पाणी बन गये ते पाणी बन के नदी विच प्रिवेश कर गया पाणी ते ओही पाणी फिर सागर बन जान दा है सागर विच वेले नव गया जदों तक कठोर सी ओलेदा रूप सी जदों पिगल गया पाणी बन गया ते सागर बन गया ते मन जदों तक कठोर सी ओदों तक ओलेदा रूप सी और आप जी ने एनी वेखिया के ओलेदे नाड कदे मनुक इशनान करदा हुए मनुक नुप पाणी चाहिदा है ते ओलेदा रूप जेड़ा है कठोर रूप है ते जो पाणी है वो तरल रूप है तरल ता चाहिए दिया है ये प्राणी जे तेरा मन कठोर है फिर गल नहीं बढेगे और दानगुरु ग्रंच साहिब दिबाणी विच तांकाय देता कि जिनके चित कठोर है से बहें नसत गुरु पास क्योंकि ओदा चित कठोर है ओ किस तरह मैठेगा गुरु देखोर अक्सर ज़़ों भी मेल हुंदा है तां सजाती दा मेल हुंदा है विजाती दा नहीं हुंदा खोन सजाती है खुश्बु विच खुश्बु मिला दो सजाती है पाणी विच पाणी मिला दो सजाती है और सजाती दी ही मित्रता हुंदी है दान कुरु ग्रेंट साहिब जीदे बोलगएं, के जीणा कोई आकाश विछ उड़दा हुए तर उस्ती दोस्ती विवे उसे देनाल है, जो उड़दा हुए, उड़ते को, उड़ता मिले जो आकाउश विच उड़ रहा है उदी दोस्ती उसे देनाड है जो जमी ते चलदा है उस्ती दोस्ती भी उसे देनाड है और जिड़ा शारिरिक तलते मिट गया मर गया ते फिर अब जीने वेखिया है उसनों उत्थे ले जान देयां जो मुर्दा गाट है उस्ती जो दोस्ती है बाओ उस्ताइस्ताँ वही है मुर्दा गाट तो कबीर साहिब जीकंदियन जदो मन कठोर सी उदो तक परमात्मा दा डर नहीं सी जदों परमात्मा दा डर पैदा होया ते फिर मन दी कठोरता खतम हो गई और जदों मन दी कठोरता खतम हो गई ता पहला जिस दिशा विच जान दे सी ओ दिशा हुन भुल गई पाप कर दे सी हुन पाप करनो रह गई ते दशा इस तरह बन गई के मन कठोर होन पिघल के पाणी बन गया निवान भल आ गया और पाणी दी ये विशेष्टा है के अक्सर पाणी चलदा है निवान भल निवान भल जेकर मनुख पाणी नो कितने भी शिखरते पहुचा दवे जब पाणी भाप बन के अकाश विच उड़दा है फिर भी जमीत डगदा है जमीत जेकर उसे पाणी नो मनुख शिखरते ले जावे पर अखीर विच आउंदा जमीते आउंदा निवान भल है ते कबीर साहिव जी कंदियन के जिस मनुख दे जीवन विच निमरता नहीं है मनुख दा मन कठो रहे वो एक गल सुन लेन के ये जो शरीर है ये पंज तत्तां दा बनियों है ये पंज तत्त पवन पानी अगन धरती आकाश ये पंज तत्तां इनन दा जोड शरीर बन गिया ते छेवे नमबर ते परमात्मा दी अन्श है परमात्मा दी चेतना परमात्मा दी ताकत हुन कबीर सहिव कंदियन कबीरा धूर सकेल कै पुरिया बांधी देहे दिवस चार को पेखना अंत खेहे की खेह ये जिड़ शरीर है मिटी दबने हुए है और मिटी कठी करके कबीर सहिव जीकंदियन एक पुरिया एक पुरिय बांधी है पर चार दिना बाओद इसने फिर मिटी हो जाना है फिर मिटी हो जाना और एथे एक गौर करना के मिटी दब शरीर सारी जिंदगी फिर मिटी ही कठी कर गाए मिटी ते पुरातन समादे विच ता हथियार भी मिटी दे अन्दे सी जा फिर पत्रां दे अन्दे सी और जे जंग भी करना ते फिर मिटी लई धर्ती लई एवी धर्ती जित लमा वो मिटी है ते फिर मिटी लई मिटी दे हथियार फिर मिटी दे बंदे उनानों ही मारना फिर मारन तों बाद फिर मिटी विच ही मिल जाना मिटी विच मिटी तों उत्पत्ती होई है मिटी विच ही मिल जाना कबीर सहिप की कंदेयन हे प्राणी जगत विच आउनदा तेरा इतना ही मकसद सी कि मिट्टी तो उत्पती ते फिर मिट्टी हो जाना कि एही मनुरत सी कि मिट्टी तो उपजिया ते फिर मिट्टी हो गिया मिट्टी तो उत्पती मिट्टी विच ही फिर मिट्ट जाना ये तो फिर पशू पंची फिर सार्यां दी दशा इसी तरह दी है फिर जे तेरी वी दशा इसी तरह दी हो गई ते फिर फरक की है तेरे विच ते पशू विच तो कुछ वक्रा है पशूतों पंचीतों तो वक्रा है तो कबीर सहिब जिकंदियन हे प्राणी मिटी तो उत्पत्ती होई और जदों अखीरली इस्टेज आवे अखीरला पड़ाव आवे के मिटी हो जाना है उस तो पहना अपने आपनों तो समार ले उसनों कंदियन जीवत मरिय बहुजलतरी है जदों जीनी जी मनुख ने अपने आपनों समार ले फिर कंदियन वो मिटी हों तो बच गिया वो परम अवस्ता होगी फिर शरीर भा में पंज तत्ता विच विलेन हो गया पर उस ती जड़ी चेतना है वो परम अवस्ता ते पहुँच गई परमात्मा दे दर ते पहुँच गई जेकर जीन दे जी ऐसी अवस्ता ते पहुँच गया ऐसी अवस्ता ते अपड़ गया कर दने फिर ओ मिटी नहीं होंदा नहीं ता फिर एक चक्र चलदा रेंदा है चक्र और एक मैं छोटा जिया उदारन दे दूँआ दान गुरु ग्रण सहिब जी दे ए बोलगन जिस विच शाहिब जी फर्माउंदे हन हर हट की माला टिंड लगत है एक सकनी फिर होर भर्यत है जदों हरट चलदा है तो उदे विच एक टिंड नहीं है बहुत सारे हैं टिंडा कोई खाली हो के खूब विच जा रही है कोई बार के आ रही है तो इसी तरह परमाउंदे एक खेड है कई जीव आ रहे हैं शरीर लेके तो कई जा रहे है कितने ही जनम ले रहे हैं तो कितने ही फिर वापिस भी जा रहे हैं मौत हो रही है तो कबीर साहिब दी एक गल चेते रखना देवस चार को बेखना अंत खेहे की खेहे ए शरीर मिटी हो जावे वस्तों पहला कोई ऐसी खेड़ खेड़नी जेदे विच तेरा जीवन समर जावे शरीर विच ऐसे गुण पैदा करने अन जेदे नड़ जगत विच आवना सफल हो जाए क्योंकि परमात्मा ने मनुख दा शरीर जिस विधी दे नल बनाया उदे पिछे कोई बहुत वड़ी कोई जुगती है क्योंकि मनुख दा शरीर ते पशूद शरीर उना दे विच भेद है फरक है बुद्धी दा फरक है बुद्धी दा देखर मैं इस तरह अर्ज करां कि मनुख दी बुद्धी तो काट बुद्धी जानवर दी है जानवर दे कोई जड़ी चेतना है उस तो गाट चेतना बनस्पती दी है ते बनस्पती दे कोई जड़ी चेतना है उस तो बहुत काट मात्रा दे विच जिसनों केंदे हन ना दे बराबर वो पत्थर विच है पत्थर जेकर मैं इस तरह अर्ज करां कि पत्थर सौ फिस्दी सुत्था पे आए और अक्सर अशी कह देने कि इस मनुक दा दिल दिल नहीं है पत्थर है चेतना सुत्थी पही है पूरन तावरते चेतना सुत्थी पही है कि इस दिल विच कोई दर्द नहीं है सुती पही एचेतना, प्त्थर दिल ते उस पत्थर दिल ते फिर असरी नहीं होन्दा ना ओदे विच पाणी प्रिवीश करदा है ना उस पत्थर दे विच कोई नमी होनदी है पत्थर ता पत्थर है कठोर है क्योंकि गुर्णार्णक साहिबनो जदो पाई मर्दाना जी ने पुछ लेया माराज आप जी दा जो इस शबद है कि शबद दे नाडवी मनुख नहीं बदलेगा सत्गुरु जी कंदेयन नहीं बदलेगा क्योंकि जेकर मनुख दा चित ही कठोर है पत्थर बनिया हुया है फिर किस तरह बदलेगा जेकर चित कठोर न वबे ता सज़न ठग एकोई शबद सुनधाए ते बदल जानदाए एकोई शबद ते दूजी तरफ विखो मनुख हर रोज सुनधाए शबद हर रोज सुनधाए कीरितन हर रोज सुन दा है कथा पर गुस्ता की माफ जीवन उथे दा उथे कलवी करोध कीता सी फिर अजवी कीता है कलवी चूट बुरना पिया अजवी चूट बुरना पिया कलवी तो खाओ गिया अजवी तो खाओ गिया कथा कलवी सुनी सी कि अज़ भी सुने है के इस दुनियादी विच्छ सब तो बड़ा जड़ा दोखा है वो किसे दोजेदे नाल नहीं अपने नाल दोखा बहुत बड़ा दोखा अपने नाल हो रही है अपने नाल तो कबीर सहिव जी कंदियन कि जो शरीर तेरा बने आए ओ पशू तो वखर आए पंची तो वखर आए बनस्वती तो वखर आए पत्थर तो वखर आए जीड़ी पत्थर दी चेतना है सौ फिश्दी सुत्ती पही है और जीड़ी बनस्वती दी चेतना है वो पचीस फिश्दी जगदी है ते बाकी सुत्ती पही है पशू दी पंचाव फिश्दी चेतना जगदी है पंचाव फिश्दी सुत्ती पही है ते मनुख दी पंचाव फिश्दी चेतना जगदी है पची फिश्दी सुत्ती पही है ते ब्रह्म क्यानी दी सौ फिश्दी चेतना जगदी है सौ फिश्दी जिसनु कन्दे हन संत पुरुष जिसनु कन्दे हन नामी पुरुष ओ सव फीस दी जगदा है ओधी चेतना जग रही है ते उना दी चेतना जगी वही है ते उना दे विच दो गल्ला आप जिनु मिलन गियां गहरे तलते क्योंकि मिशन ही एई है जगत विच आउन धा उसनो देखना उसनो समझना कभीर सूरज चांद के उदय भाई सब देह कभीर सब जीकन देयन कि परमातमा ने जड़ी देह बनाई है जितने वी देह बनाई है जितने वी शरीर मनुखदे ते मनुखद शरीर इसकर के बनाया के एदे विच सूरज ते चांद उग सके है और देखना के इस शरीर विच चांद किस तरह होगेगा सूरज किस तरह होगेगा और शरीर बनाया ही इस करके ए दे विच सूरज भी होगे ते चांद भी होगे जेकर सूरज नहीं हो गया जेकर चांद नहीं हो गया इस शरीर दे विच ता कबीर सहब जिकन देहन फिर तेरा शरीर शरीर नहीं है फिर यह पशू अरगा है क्योंकि चारा पशू भी खान दा है बहुजन मनुख खान दा है गहरी नेद विच मनुख भी जान दा है ते पशू भी जान दा है आराम पशू न भी चाहिदा है मनुख न भी चाहिदा है ते काम वासन पशू जगत विच भी है ते मनुख जगत विच भी है ते बच्चे मनुख दे वियन ते बच्चे पशू दे वियन जनम और मरन पशू दे कोड़ भी है ते फिर जनम और मरन ते मनुख दे कोड़ भी है ते फिर उना दे विच बहेद की है जिस बुनिया दी बहेद दी कल कबीर साहिब कर दें अब जी कर दें ये प्राणी जिड़ा शरीर परमात्मा ने तेनो देता है एदे विच सूरज भी ओगे एदे विच चंधरमा भी ओगे तो सूरज किया है जन दी किरन नो जन पैदा होए जन और जदों ज्यान पैदा होया प्रिकाश पैदा होया अंदकार मिट गया जदों अंदकार मिट गया सारे संसे भरम वहम खत्म हो गए और गुस्ताकी माफ ए जितने भी परमहन जितने भी वहम जिनादे विचसी जिवन देया एक ज्यान दी कमी कारण है ज्यान दी कमी है और जित्थे ज्यान दी कमी है उत्थे अंदकार है तो फिर अंदकार तो वड़े तो वड़े सागर न भी ढख लेंदा है अंदकार ते अंदकार तो उचे तो उचे परबत न ढख लेंदा है अंदकार तो मनुख्धे जीवन विच अंदकार है फिर भर्मा विच जीवन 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 वि कोई वैम नहीं, उस तामारिक बिल्कुल सिद्धा है, बिल्कुल सिद्धा है, नहीं ता बहुत दफा देखिया, जिनाद जीवन पर्मा विच यते वैमा दे विच चल रहे है, ओ इतने आउखे हैं, इतने दुखी हैं, अद तो वाद दुखी हैं, एक ज्ञान कितों प्राप दोएगा, धान गुरु ग्रेंच सहिब दिबाणी ज्ञान दे रहे हैं, रोशनी दे रहे हैं, किरन दे रहे हैं, आप जी ने, जो चौदा तरीक नो, गुर्द्वारा ज्ञान गोदडी सहिब, जिसनो, पनर इस्तापित करन लई, जो एक महें मजारी होई, अब जिनने जब जी सहिब दपाठ की था, ते ओ जो शबद है, ग्यान गोदडी, ग्यान केंदे हन ग्यान नो, जेकर गोदडी शबद दा सी संदी विछेद करिये, ता गोदे हन किरन नो, सूरज दी किरन, और जिड़ा दरी शबद है, महन कोश्टे लिखारी इस दी वैख्या कर देयन, के फारसी बोली दी, एक ऐसी उपभाशा, जिस्ते विच शबदा नो, इतने मिठे शबदा विच बोलना, किसी गल नो, इतने प्यारे बोलना रही ही, गल करनी, ये मनक मुईत हो जान दा है, तो जगत गुर बाबा, गुरु नानक साहिब ने ग्यान दी एक ऐसी किरन, अपने शबदा दे रही ही, जगत नो देती है, तो गुर्बाणी ये उबदेश कर दी है, कि ए ग्यान ऐसा है, कि एक तरफ हजारां दी गिनती दे विचे चंद्रमा, हजारां दी गिनती दे विचे सूरज, और اक तरफ गुरु दा ग्यान, गुरु दा ग्यान वद प्रकाश मानें, हजारव हजारव सूरज जीवन विच्च प्रकाश नहीं दे सकदे संसारिक तलते दे सकदें पर अध्यात्मक तलते नहीं दे सकदे प्रकाश तो गुर्बानी दे बोलवन जे साव चन्दा उग मेह सूरज चने हजार एते चानन हों दियां गुर्बिन गोर अंधार गुरूतों बगेर अंदकार ही अंदकार है क्योंकि बाहर दा अंदकार सागर नो ढख देंदा है दिखाई ने देंदा सागर माजूद है सागर पर दिखाई ने दे रहे है बाहर दा अंदकार ढख देंदा है वड़े तो वड़े परवत नो परवत करीब है पर दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि अंदकार है जीवन दे विच जिड़ अंदकार है उस अंदकार दिनाल निरंकार दिखाई नहीं दिनदा जड़ा साड़े करीब है ओ दिखाई नहीं दे रहे है क्योंकि अंदकार है साड़े जीवन वीच जदों जगत दा सूरज जड़ पया अंदकार मिट गया फिर समुंदर भी दिस पया परबत भी दिस पया फिर मनुख एक दूजे नू देख लेंदा है अधिहातमक तलदा सूरज उगदा है ज्यान गुरू आतम उपदेशो ते उस ज्यान दी नाड़ उस प्रकाश दी नाड़ फिर निरंकार भी दिस बेंदा है मैं अर्ज कर देशी ए प्राणी तेरा जो शरीर है इस्ते विच ग्यान रुपी सूरज उगणा चाहिद है